बिना Foundation, बिना Concealer के भी आप एक अच्छा makeup अचीव कर सकती हैं। तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगी कि 10 मिनट में आप कैसे makeup कर सकती हैं, वो भी नेचुरल फ्रेश makeup जो कि आप डेली बेसिस पे कर सकती हैं। अगर आप कॉलेज गोइंग गर्ल है या फिर ऑफिस गोइंग गर्ल है तो आप ईजिली इसे वेयर कर सकती हैं, वो भी 10 मिनट में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Hello everyone, welcome to my channel Shilpi Singh tutorials. I hope आप लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे। आज के वीडियो में आप लोगों को सिखाऊंगी कि कैसे आप 10 मिनट में makeup कर सकती हैं, एक फ्रेश makeup, एक फ्लॉलेस makeup एंड एक नेचुरल makeup. कोई Foundation नहीं लगानी, कोई Concealer नहीं लगानी आपको, फिर भी आपको एक अच्छा makeup मिलेगा। आप, आप बिना Foundation के, बिना Concealer के भी आप एक अच्छा makeup अचीव कर सकती हैं। तो चलिए वीडियो को लेट ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हुए पहले मैं इस वीडियो में कुछ makeup tips भी शेयर करूंगी जो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। तो वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो makeup करने में, और साथ ही साथ आपको makeup tips मिलेंगे जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं makeup. सबसे पहले आपको लगाना है मॉइस्चराइज़र। आपकी स्किन ड्राई है या ऑयली, आपको मॉइस्चराइज़र लगाना बहुत ही ज़रूरी है। आप अपने स्किन के अकॉर्डिंग लगाते हो तो और भी अच्छी बात है। ड्राई है तो क्रीम बेस्ड लगाएं और ऑयली है तो जेल बेस्ड। अच्छे से स्किन को मॉइस्चराइज करें, then आपको अप्लाई करना है बेबी क्रीम। बेबी क्रीम मैं अपने अकॉर्डिंग यूज़ कर रही हूँ, मुझे थोड़ा सा कवरेज चाहिए तो थोड़ा ले रही हूँ मैं, इससे ज़्यादा आपको नहीं लेना है। और डॉट डॉट करके पूरे फेस पे आपको अप्लाई करनी है। Then आपको ब्लेंड करना है ब्यूटी ब्लेंडर से। ब्यूटी ब्लेंडर से क्या होता है ना, आपको एक फ्लॉलेस फिनिश मिलती है। जितनी अच्छी आप ब्यूटी ब्लेंडर से अच्छी फिनिशिंग मिलेगी उतना अच्छा आपको फिंगर टिप्स से नहीं मिलेगी। तो ब्यूटी ब्लेंडर का ही यूज़ करें ब्लेंडिंग करने के लिए। प्रॉपरली आपको ब्लेंड करना है। You can see कितना फ्लॉलेस बेस बना है, आप देख सकती हैं। उसके बाद आपको यूज़ करना है baby cream as a liquid highlighter. तो आपको लेना है डॉट डॉट करके आपको लगाना अंडर आइज एरिया में लगानी है, नोज़ पे लगानी है, फोरहेड पे लगानी है और चीन एरिया पे लगानी है। और अच्छे से आपको प्रॉपरली ब्लेंड करनी है अपवर्ड डायरेक्शन में। इससे आपको लिफ्टेड लुक मिलेगा बहुत ही अच्छा। उसके बाद लिपस्टिक अप्लाई करनी है, तो लिपस्टिक आपको as a eye shadow, as a blush and lip पे अप्लाई करनी है। तो पहले मैं ब्लश चिक पे अप्लाई करूंगी और आईज पे। Then अच्छे से मैं इसे मैं फिंगर टिप्स की हेल्प से ही ब्लेंड करूंगी क्योंकि ये क्रीम बेस्ड है और बहुत अच्छे से ब्लेंड हो जाता है। तो आप इसे फिंगर टिप्स की हेल्प से ब्लेंड कर सकती हैं।
अगर आपको थोड़ा ज़्यादा चाहिए तो आप आईज़ पे थोड़ा ज़्यादा लगा सकती हैं, अपने अकॉर्डिंग आप कर सकती हैं। ब्लश आपको थोड़ा ज़्यादा चाहिए तो थोड़ा ज़्यादा आप लिपस्टिक लगा सकती हैं। उसके बाद आपको लिप पे लगानी है। लिप पे लगाने के बाद आपको यूज़ करना है लूज़ पाउडर बेस को सेट करने के लिए, फिक्स करने के लिए। तो अंडर आइज एरिया पहले लगाएंगे, यहाँ पे क्रीज लाइन बन जाती है तो बहुत ही कम क्वांटिटी में आपको लेनी है, लगानी है। ब्लश के ऊपर बिल्कुल भी नहीं लगानी, इससे क्या होगा ना कि ब्लश थोड़ा लाइट हो जाएगा इसलिए, और आपको एक ग्लोई makeup नहीं मिलेगा इसके, इसलिए आपको ब्लश के ऊपर नहीं लगानी है। और थोड़ा सा और लेना है लूज़ पाउडर और आईज़ पे भी लगानी है। इससे क्या होगा ना कि आईज़ पे क्रीज लाइन नहीं बनेगी और एक आपको फ्लॉलेस makeup अचीव होगा। तो इस तरह से आपको सेट करनी है लूज़ पाउडर से। उसके बाद लगाना है पाउडर हाइलाइटर। मैं यहाँ फिंगर टिप्स की हेल्प से लगा रही हूँ क्यों, क्योंकि फिंगर टिप्स की हेल्प से बहुत अच्छे से लग जाता है। You can see, आप देख सकती हैं। उसके बाद लगाना है makeup फिक्सर। ये आपको कभी भी स्किप नहीं करना है, चाहे आप डेली बेसिस पे कर रही हैं या फिर पार्टी वेयर कर रही हैं, कोई भी makeup कर रही हैं, आपको makeup फिक्सर कभी भी स्किप नहीं करना है। उसके बाद लेना ब्यूटी ब्लेंडर और डैब डैब करना है, इससे एक्स्ट्रा जो प्रोडक्ट होगा वो ब्यूटी ब्लेंडर में आ जाएगा। उसके बाद आपको लगाना है मस्करा। मस्करा क्या करता है ना, आई लैसेस को लिफ्टेड करता है, आई लैसेस में एक वॉल्यूम आ जाती है और आपका जो आई लैसेस है वो बहुत ही नेचुरल एक फुलर दिखता है। You can see the difference guys, you can see the final look. आप देख सकती हैं कितना नेचुरल, कितना फ्रेश makeup, कितना फ्लॉलेस makeup आपको अचीव हुआ है, ये आप देख सकती हैं। और ये makeup स्टेप को फॉलो कीजिए, आपको इसी तरह के makeup आपको अचीव होंगे और आप कमेंट करके मुझे खुद बताओगे। Thank you for sharing. तो you can see, आप I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और कुछ makeup tips है उसे देखिए। टिप नंबर वन, सीटीएम। सबसे पहले आपको सीटीएम करनी है। स्किन को अच्छे से क्लीन करना, C means cleansing, T means toning, skin को हाइड्रेटिंग करना। थर्ड है मॉइस्चराइजिंग, स्किन को मॉइस्चराइज करना। इससे आपका makeup लॉन्ग लास्टिंग स्टे करता है एंड makeup आपका फ्लॉलेस एंड फ्रेश makeup होता है। टिप नंबर टू, आप जब भी makeup प्रोडक्ट अप्लाई कर रही हैं तो अपनी स्किन के अकॉर्डिंग करें। आपकी स्किन ड्राई है तो आप dewy hydrating moisturiser, primer, foundation आप यूज़ करेंगे और लास्ट में जो फिक्सर भी है वो भी डूई हाइड्रेटिंग ही होना चाहिए for dry skin, dry skin के लिए। और आपकी स्किन अगर ऑयली है तो आपको यूज़ करना है मैट प्रोडक्ट, जैसे मैट प्राइमर, मैट Foundation और makeup फिक्सर भी मैट होना चाहिए। ये आप ज़रूर ध्यान दें, अपनी स्किन के अकॉर्डिंग करेंगे तो आपका makeup लॉन्ग लास्टिंग स्टे करेगा और आपका makeup फ्लॉलेस एंड फ्रेश होगा। तो ये बात का ज़रूर ध्यान दें। हाँ, और इसमें कुछ मैं ऐड करना चाहती हूँ। ये जो मैंने बताया कि स्किन के अकॉर्डिंग आपको makeup प्रोडक्ट अप्लाई करनी है, तो ये जो है आपको फॉलो करनी है विंटर में। अगर यही चीज़ है आपका समर में, तो समर में आपको क्या करना है कि अगर आपकी स्किन ड्राई है, ऑयली है, कॉम्बिनेशन है, तो आपको यूज़ करना है मैट प्रोडक्ट। सीटीएम तक तो आप स्किन के अकॉर्डिंग ही करेंगे, बट makeup प्रोडक्ट जो अप्लाई करेंगे ना, वो आपका मैट प्रोडक्ट होना चाहिए। मैट प्रोडक्ट क्या करता है, जैसे आपकी स्किन में स्वेटिंग आ रही है या फिर ऑयल प्रोड्यूस हो रही है, तो वो स्किन पे जो आ रही है ना उसे एब्जॉर्ब कर लेता है वो प्रोडक्ट। तो इससे क्या होता है, आपका makeup मेल्ट नहीं होता है, लॉन्ग लास्टिंग स्टे करता है। तो आप समर में matte foundation and matte fixer and matte primer he use करेंगे। आई होप आपको ये टिप्स अच्छा लगा होगा, फॉलो कीजिए और आपका makeup लॉन्ग लास्टिंग स्टे करेगा, फ्रेश makeup मिलेगा आपको, एक फ्लॉलेस makeup मिलेगा। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, एक नए टिप्स के साथ। तो चलिए आज का वीडियो यहीं तक है, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।